है गाइस तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे डिजिट्स ऑफ नंबर का सॉलुशन तो क्या है कि यह है कि आपको एक नंबर दिया जाएगा आपको सिंप्ली उसके डिजिट्स प्रिंट करनी है जैसे अगर मेरे को नंबर मेलता है 65784383 तो पहले फर्स्ट डिजिट्स प्रिंट होगी 6 फिर नेक्स 5 जैवन एट 4383 सारी डिजिट्स प्रिंट करवानी है इंड सेपरेट लाइस इसको डिस्कस करते हैं कि प्रिंट मैं इसके लिए एक एक एक्जांपल लेता हूं एट suppressed एंड की वैल्यु थी 3241 सेवर तो इसके लिए मेरा जवाब आना चाहिए पहले 3 प्रिंट फुष्प किरीट के बाद 4 फिर 1 थन 7 तो यार अगर मैं इस नंबर को 10 से डिवाइड करता हूँ अगर मैंने इस नंबर को 10 से डिवाइड किया तो मैं पास Queshant और Remender क्या आता है Queshant आएगा मैं पास 3, 2, 4, 1 Remender आएगा 7 तो इससे तो मैं कहीं भी 3 प्लेंट नहीं कर पाया अगर मैं नंबर को 100 से डिवाइड करता तो मैं पास Queshant आता 3, 2, 4 Remender आता 1 सब अगर मैं 1000 से इस नंबर को डिवाइड करता तो मैं पास नंबर आता 3, 2 और Remender आता 4, 1 सब Queshant 3, 2, Remender 4, 1 सब अगर मैं इसको 10 के पावर 4 से डिवाइड करता तो question आता 3 और remainder आता 2, 4, 1s है तो ये शायद मेरे लिए कुछ काम का हो सकता है क्योंकि इसने number को दो हिस्सों में तोड़ा और पहला हिस्सा basically 3 है दूसरा हिस्सा बाकी का बचा हुआ number तो इस number को मैं 10 के पावर 4 से divide करता हूँ 10 के पावर 4 से divide करने पे question आएगा मेरे पास 3 remainder आएगा 2, 4, 1, 7 तो 3 मेरे पास अलग से आगया मैं इस question को print करवाने बाला अब जो current remainder है मैं उसी को reduce कर दूँआ जो current remainder था उसी को मैंने n बना दिया नमबर को reduce कर दिया current remainder निकाला था वही value assign कर दिया n इसससे हुआ गया देखते हैं तो मैंने question को print करवा दिया console के उपर 3 print हुआ number reduce होगे 2, 4, 1, 7 अब 2, 4, 1, 7 को मैं दो हिस्तों में तोड़ना चाह रहा था कि पहले digit मेरे पास अलग से आज़ा है और बाकी बचा होगा number अलग से आज़ा है तो question को print करवा दो 2 print हो जाएगा और जो अभी आपका remainder आया था उसकी value assign कर दो n n की value अब बन गए 417 ठीक है अब 417 को भी मैं दो हिस्सों में तोड़ना चाहरा हूँ पहला हिस्सा पहली digit को contain करता है बाकी का बचावा हिस्सा बाकी की बचीवी digits को contain करें तो ऐसा करने के लिए मुझे इसको 10 की पावर 2 से डिवाइड करना पड़ेगा question आता है 4 remainder आएगा मेरे पास 17 ठीक है question को print करवा दो 4 छप जाएगा और जो अभी remainder रिकाला था उसकी value n में assign करता हूँ तो n की value 17 होगी 17 को मैं दो हिस्सों में दोड़ना चाहता हूँ इससे पहला हिस्सा एक digit को contain करेगा पहली digit को और दूसरा हिस्सा बाकी की बचीवी digits को ऐसा करने के लिए मुझे इसे 10 से डिवाइड करना पड़ेगा जो मैंने इसको 10 से डिवाइड किया quotient will be 1 and remainder will be 7 quotient को मैं print करवा दो 1 प्रिंट हो जाएगा और जो अभी आपका current remainder था उसकी value sign करती n में अब n की value 7 अब मैं इसको 2 हिस्सों में दोड़ना चाहता हूँ पहले digit को अलग निकालना चाहता हूँ बाकी बचीवी digits को दूसरे हिसे तो मैं इसको 1 से डिवाइड करूँगा quotient will be 7, remainder will be 0 और quotient को print करवा दो तो मुझे जो answer print करवाना था वो print हो चुगा है तो number को 2 हिस्सों में break कैसे करूँगा तो एक ऐसे number से divide करूँगा जैसे अगर इसमें 5 digit होती है तो 10 की power 4 से divide करूँगा किसी n number में अगर m number of digits है m number of digits तो मैं उसको 10 की power m-1 से divide करूँगा m- divide करने से क्या होगा number 2 हिस्सों में divide हो जाएगा क्यों शंट में आगी पहले डिजिट और बाकी सारी बचीवे डिजिट रिमेंडर में आ जागी ठीक है अगली बार आपको सेम काम करना है तो 10 की पावर 4 से नहीं 10 की पावर 3 से डिवाइड करोगे नेक्स 10 की पावर 2 से फिर 10 से फिर 1 से और 1 पे हमारा काम पूरा गंप्रीट होगाता है तो यार मेरे को सबसे पहले क्या निकालना होगा थोड़ा सा इसका फ्लो बनाते हैं कि फ्लो क्या रखेंगे हम सबसे पहली चीज तो मेरे को चाहिए यह number of digits कितनी है इसके number of digits क्यों चीए चाहिए यह divisor की पहली value सेट करेंगे ना वो हती है 10 के power number of digits-1 राइट तो number of digits मुझे निकालनी पड़ेंगी उसके बाद मैं बोलता हूँ कि आप divisor की value सेट करते है 10 k power number of digits-1 ठीक है अच्छा फिर फिर बागे का कोड लिखेंगे तो उसमें हम क्या करना चाहते हैं नंबर को बार बार डिवाइड करेंगे डिवाइजर से ठीक है और दो हिसों में ब्रेक करते रहेंगे तो कुछ काम मेरे को बार-बार करना है तो उसके लिए मैं लूप लगाँगा और फिर मैं यहां पर basically calculate करूँगा क्योशंट और रिमेंडर दो इसो में उसको break कर दिया क्योशंट को मैं प्रेंट कर देता हूं क्योशंट में हमेशा पहली डिजिट आएगी मेरे पास और जो आपका करेंट रिमेंडर था उसकी वैल्यू मैं एनुए साइन कर रहा हूँ पर मैं एक चीज का ध्यान और रखना पड़ेगा आप इस डिवाइजर की वैल्यू को भी update करना है बार बार तो डिवाइजर की वैल्यू कम होती रहते है जैसे value 10 की पावर 4 थी 10 की पावर 3 10 की पावर 2 10 की पावर 1 10 की पावर 0 तो यह यहां पर मैं लिखुआ अपडेट वैल्य ओफ डिवाइजर अपडेट वैल्य ओफ डिवाइजर तो यह रहेगा आपका फ्लो लाइए से कोड़ करते हैं एडिटर पे एडिटर लिया उसके बाद सबसे पहले मुझे इसकी नंबर ओफ डिजिट्स नामता वैरिबल मैंने जीरो से इनिशलाइज किया यह हम पहले भी कर चुके हैं count digits इन नंबर जब तक n की value reduce होके 0 नहीं बन जाती तब तक मैं क्या करूँगा n को reduce करता रहूँ n को बार-बार 10 से divide करके और number of digits एक से increase करते हो number of digits प्लस वाइट इससे बहार आए तो number of digits की value मुझे मिल जाएगी इस लूप से बहार आते अब मुझे डिवाइजर की value set करनी थी तो डिवाइजर की value होती है 10 की power number of digits-1 उसके लिए मैं एक inbuilt function यूज़ करने वाला हूं पाव इंट डिवाइजर डिवाइजर की value मैंने function यूज़ किया पाव 10 की power number of digits-1 तो किसकी power कितनी निकालनी है कितनी power चीए थी दूसा parameter number of digits-1 पास कर दिया अब हम अपना answer print करवाना start करें तो यार मेरा काम कब तक चलता है यह काम मेरे को बार-बार करना था पर यह काम कब तक चलेगा जब तक डिवाइजर की value reduce हो होके 1 पे भी काम चलता है 0 ना बन जाए ठीक है तो तब तक मुझे काम करना पड़ेगा वाइल डिवाइजर is greater than 0 या फिर हम यह भी लिख सकते हैं वाइल डिवाइजर इस नौट इक्वाइजर तब तक मुझे काम करना है काम क्या करूँगा आती ही पहले नंबर को दो हिस्सों में तोड़ दो क्योशंट और रिमेंडर निकाल दो क्योशंट विल भी एन डिवाइड़ बाइड डिवाइजर एंड रिमेंडर विल भी एन मॉडलो डिवाइजर कि युशंट और रिमेंडर निकाल लिए अब क्योंकि क्योशंट में पहली डिजिश्ट होगी तो उसको प्रेंट करवा दो तो सी आउट युशंट की वैल्यू मैंने प्रेंट करवा दी है अब जो आपने रिमेंडर निकाल ला था रिमेंडर में पहले डिजिट को छोड़के बाकी बची बचीवी डिजिट रहती है वह वैल्यू आप एंड में असाइन करा दो अगली बार के लिए डिवाइजर अब टेट करना है तो डिवाइजर विल भी डिवाइजर बाइजर इसको बाइजर करके रेड्यूस करते है पहले टेंगी पावर फॉर था फिर थी होगा फिर थे फिर टेंगी पावर टू एंड सब और चीजिग तो कोड हमारा पूरा उचका है यह इसको चला के देखते ह हाई अब देखो डलती क्या आई सारी जगे जीरो प्रिंट हो गया ऐसा क्यों हुआ इस लूप को जहान से देखो इस लूप में आपने कंडिशन लगा रखिए कि जब तक एंड जीरो नहीं हो जाता तब तक यह लूप चलेगा तो अगर आप इस वाई लूप से बाहर निकलोगे तो आपको वैल्यू मिलेगी जीरो फिर आप यहाँ पर क्या काम कर रहे हो क्योशन और रिमेंडर निकाल रहे हो एंड डिवाइड़ बाइजर एंड की वैल्यू तो 0 हो चुकी है तो हर बार आपको वैल्यू जीरो मिलती रही है तो हमने गलती क्या कि हमने यहीं पे एंड की ओरिजिनल वैल्यू को खो दिया हम यहाँ पर सोच रहे थे कि एंड हमने जो इंपुट लिया है वही प्रेजेंट होगा पर ऐसा नहीं है एंड को तो हमने यहाँ पर रिड्यूस करकर जीरो बना दिया तो मैं क्या करूँगा इस ओरिजिनल वैल्यू को हम खोना नहीं चाहते थे तो नम में मैंने यह वैल्यू पहले स्टोर कर वा लिए अब जो मेरे को नंबर ओफ डिजिट्स निकालनी थी वह मैं एंड को यूज करते हुए नहीं निकाल नुगा नम को यूज करते हुए निकाल नुगा अब इसको चला आगे देखते हैं अब दिस वर्किंग फाइन लेट सब्मिट इट सब्मिट भी हो गया उमीद करता हूं आपको यह सवाल समझ माया आगवा मिलते हैं अंगली वीडियो में थेंक्यू वेरी मच